जय हिंद दोस्तों, हम लोग कंप्यूटर पढ़ रहे हैं और कंप्यूटर में आज का जो हमारा टॉपिक है वो है मेमोरी एवं स्टोरेज। जो भी क्वेश्चंस लिए गए हैं सारे सिलेक्टेड और इंपॉर्टेंट लिए गए हैं जो आने वाले एग्जाम में आपसे पूछ सकते हैं। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं, देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। पहला क्वेश्चन है, एक कंपैक्ट एक कंपैक्ट डिस्क में एक कंपैक्ट डिस्क में किस तकनीक का इस्तेमाल किया जाता है? एक कंपैक्ट डिस्क में किस तकनीक का इस्तेमाल किया जाता है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाता है वो हो जाता है लेजर। मिसटाइपिंग हो गया है, यहाँ पे लेजर होगा, प्लेजर के यहाँ पे लेजर होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, कंप्यूटर के निर्माता द्वारा कंप्यूटर के निर्माता द्वारा एक बार प्रोग्राम किए जाने के बाद निम्नलिखित में से किसे संशोधित नहीं किया जा सकता? कंप्यूटर के निर्माता द्वारा एक बार प्रोग्राम किए जाने के बाद निम्नलिखित में से किसे संशोधित नहीं किया जा सकता? तो इसका जो राइट आंसर हो जाता है वो हो जाता है रोम। रोम को संशोधित नहीं किया जा सकता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, अल्पकालिक मेमोरी के रूप में अल्पकालिक मेमोरी के रूप में रैम का उपयोग किया जाता है क्योंकि क्योंकि इसका जो राइट राइट आंसर हो जाता है वो होता है ऑप्शन ए, यह परिवर्तनशील है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कंप्यूटर कौन सा भंडारण उपकरण अब अप्रचलित हुआ है? निम्नलिखित में से कंप्यूटर का कौन सा भंडारण उपकरण अब अप्रचलित हुआ है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाता है वो जाता है ऑप्शन ए फ्लॉपी। फ्लॉपी जो अब अप्रचलित हुआ है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, ब्लू रे डिस्क किस प्रकार का डिवाइस है? ब्लू रे डिस्क किस प्रकार का डिवाइस है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाता है वो आता है डाटा संग्रहण प्रणाली। डाटा संग्रहण प्रणाली है ब्लू रे डिस्क। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से सबसे तेज मेमोरी कौन सा है? निम्नलिखित में से सबसे तेज मेमोरी कौन सा है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाता है वो जाता है रजिस्टर। रजिस्टर जो है वो सबसे तेज मेमोरी है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा सेकेंडरी मेमोरी से संबंधित नहीं है? निम्न में से कौन सा सेकेंडरी मेमोरी से संबंधित नहीं है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाता है वो जाता है ऑप्शन ए फ्लोटर। फ्लोटर जो है वो सेकेंडरी मेमोरी से संबंधित नहीं है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, C M O S C M O S क्या होता है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाता है वो हो जाता है ऑप्शन ए बैटरी चलित मेमोरी चिप है। C C M O S battery चलित मेमोरी चिप है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, एम एम यू का पूरा अर्थ क्या होगा? एम एम यू का पूरा अर्थ क्या होगा? तो इसका जो राइट आंसर हो जाता है वो आता है memory management unit. Memory management unit होता है एम एम यू का फुल फॉर्म। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, कैश मेमोरी क्या होती है? कैश मेमोरी क्या होती है? तो कैश मेमोरी जो होती है वो रैम होती है। रैम जो होती है वो कैश मेमोरी होती है। इसका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन ए रैम। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, कंप्यूटर सिस्टम में कैश का प्रयोग बढ़ाता है।
कंप्यूटर सिस्टम में कैश का प्रयोग बढ़ाता है। कैश का जो प्रयोग बढ़ाता है वो होता है मेमोरी तक पहुंच बढ़ाने हेतु उपलब्ध स्पीड। मेमोरी तक पहुंच बढ़ाने हेतु उपलब्ध स्पीड। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प द्वितीयक भंडारक उपकरण नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प द्वितीयक भंडारक भंडारण उपकरण नहीं है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाता है वो होता है रैम। रैम जो है वो द्वितीयक भंडारक उपकरण नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंप्यूटर में स्टोरेज से संबंधित रैम का पूर्ण रूप क्या है? कंप्यूटर में स्टोरेज से संबंधित रैम का पूर्ण रूप क्या है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाता है वो होता है option A, random access memory. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन, सीडी रोम क्या है? सीडी रोम क्या है? तो सीडी रोम जो है वो है स्टोरेज डिवाइसेस। स्टोरेज डिवाइसेस है सीडी रोम। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, कंप्यूटर का वह भाग जहां आंकड़े तथा विनिर्देश संचित किए जाते हैं वह क्या है? कंप्यूटर का वह भाग जहां आंकड़े तथा विनिर्देश संचित किए जाते हैं वह है, तो वह जो है वो मेमोरी यूनिट होता है, उसको मेमोरी यूनिट कहते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, अर्धचालक की रीड ओनली मेमोरी मूल रूप से है। अर्धचालक की रीड ओनली मेमोरी मूल रूप से है, उसका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन बी, एक संयोजित तर्क परिपथ। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, A S C two A S C S A S C second coding ने कंप्यूटर के उपयोग के लिए अंग्रेजी वर्णमाला एवं चिन्ह द्विधारी कोड को निश्चित किया, जो विश्व के करीबन सभी भाषाओं के लिए कोड निश्चित करता है। वह एक लाख संकेतकों से अधिक चिन्हों को भी चिन्हित करता है। इस नए मानक को कहते हैं, तो इस नए मानक को जो कहते हैं वो कहते हैं यूनिकोड। यूनिकोड इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, ई ई प्रॉम क्या का क्या अर्थ है? ई प्रॉम का क्या अर्थ है? तो ई प्रॉम का जो अर्थ है वो है erasable programmable read only memory, इसका फुल फॉर्म होता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, एक माइक्रो प्रोसेसर में 24 एड्रेस लाइन तथा 32 डाटा लाइन है। यदि वह यह माइक्रो प्रोसेसर 10 बिट वाला ऑपकोड प्रयोग करता है तो मेमोरी बफर रजिस्टर का आकार होगा, तो मेमोरी बफर रजिस्टर का जो आकार होगा वो 32 बिट्स होगा। इसका राइट आंसर हो जाएगा 32 बिट्स, ऑप्शन बी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा कंप्यूटर निर्माण में कोई शब्द आकार नहीं है? इनमें से कौन सा कंप्यूटर निर्माण में कोई शब्द आकार नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाता है 28। 28 कोई 28 कोई शब्द आकार नहीं है। तो यह जो इंपॉर्टेंट वीडियो था वो था कंप्यूटर का मेमोरी एवं स्टोरेज से संबंधित वीडियो। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आएगा। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। इसका फ्री पीडीएफ डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, आप चाहें तो वहाँ से इसका फ्री पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए मिलते एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।